नमस्कार, स्वागत है LNMU Notes में। तो आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं LNMU Darbhanga के जो PG का रिजल्ट जारी होता है, जो PG का मार्कशीट जारी होता है, ठीक है, उसमें जो कुछ कुछ ग्रेड होता है, ए बी सी डी ऐसा जो कुछ ग्रेड होता है, या फिर जो पॉइंट दिया जाता है, ठीक है, या फिर जो सिस्टम होता है ए प्लस दिया जाता है, कभी B plus A B C या एफ लिखा होता है, ये सारे चीज़ का जो है वो मतलब क्या है, यानी कि जो ग्रेड दिया जाता है, जो ग्रेडिंग सिस्टम है वो दिया कैसे जाता है। उसके बाद जो SGPA है, ठीक है, SGPA जो है वो कैसे निकाला जाता है, या फिर CGPA जो है वो CGPA कैसे निकाला जाता है, ठीक है, या फिर जो आपको मार्क्स मिला है, ठीक है, उसको परसेंटेज में आप कैसे बदल सकते हैं, ठीक है, और ये SGPA या CGPA है वो किस लिए लिखा गया है, ये सारे चीज़ के बारे में जो हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं, ठीक है। अगर आप जो है वो LALIT NARAYAN MITHILA UNIVERSITY DARBHANGA LNMU Darbhanga में अगर PG का एडमिशन लेने वाले हैं या ले चुके हैं, ठीक है, तो सबके लिए है, जो पुराने स्टूडेंट है या फिर जो नए स्टूडेंट है, Semester 1, semester 2, semester 3, semester 4, MA, MSc, MCOM कोई भी है, ठीक है, PG में एडमिशन लिए है, PG में पढ़ रहे हैं LNMU Darbhanga में, तो आपका रिजल्ट इसी तरह जारी होगा, ठीक है। और आपको जो है वो अपने मार्कशीट को अगर आप समझना चाहते हैं तो इस वीडियो को देख लीजिए, सारा चीज़ जो है वो क्लियर हो जाएगा। SGPA क्यों लिखा जाता है, CGPA कब लिखा जाता है, ग्रेड सिस्टम क्यों लिखा जाता है, ग्रेड लिखा मतलब कैसे लिखा गया है, ठीक है, ये सारा चीज़ जो है हम लोग इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं, ठीक है। कुछ नहीं है वीडियो में, ध्यान से देखिएगा, आप लोगों को जो है वो एक ही बार में जो है वो समझ आ जाएगा। अगर नहीं आता है तो एक बार जो है वो जहाँ भी कन्फ्यूजन है उसको रिपीट करके देख लीजिएगा, सारा जो है वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो मार्कशीट का शुरुआत करते हैं इस डिटेल से, ठीक है। इस डिटेल, ये सारा डिटेल में जो है वो ऊपर का जो है वो आपको सबको जानकारी है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे जो है वो सब्जेक्ट का जो है वो पेपर का जो है वो, नंबर जो है, जो भी पेपर का नाम होता है वो दिया जाता है, ठीक है। तो ये Semester 2 का रिजल्ट को लेके समझाया जा रहा है, ठीक है। और Semester 1 का भी अगर आप हैं तो Semester 1 का रिजल्ट उसी तरह जो है वो अप्लाई कर लीजिएगा। जो भी फार्मूला वगैरह यहाँ पे जो भी चीज़ बताया जा रहा है सारा चीज़ जो है वो उसी तरह से है हर सेमेस्टर में, ठीक है। तो यहाँ पे पेपर का नाम लिखा होगा, ठीक है, सारा चीज़ जो है वो आपको पता है। उसके बाद मेन यहाँ पे आता है ये लेटर ग्रेड, ठीक है। Letter grade A A A B plus, A plus plus A, या फिर किस कहीं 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 आपको सी दिखेगा और कभी-कभी आपको एफ भी दिखता है, ठीक है, कभी-कभी आपको एफ भी लिखा हुआ दिखेगा, ठीक है। तो वो सारा चीज़ का मतलब क्या है वो हम लोग देखने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखेंगे कि ये जो पॉइंट है, ठीक है, ये पॉइंट कैसे लिखा गया है, ठीक है, ये पॉइंट कैसे लिखा गया है, सेवन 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 सिक्स वगैरह, एट फाइव नाइन जो भी है, यहाँ पे कैसे लिखा जाता है पॉइंट, ठीक है। उसके बाद ये जो पॉइंट है क्रेडिट पॉइंट, ठीक है, ये कैसे लिखा जाता है, ठीक है, क्रेडिट पॉइंट है ये कैसे लिखा जाता है, ठीक है। उसके बाद ये CGPA कैसे निकाला जाता है, ठीक है, ये जो CGPA है यहाँ पे, ये CGPA कैसे निकाला गया और ये ग्रेड प्लस जो है ये कैसे दिया गया, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग ग्रेडिंग सिस्टम देखते हैं, ठीक है। ग्रेडिंग सिस्टम, यूनिवर्सिटी का जो ग्रेडिंग सिस्टम है वो कैसे है, ठीक है, कि कैसे कैसे जो है वो मार्क देने का उसका सिस्टम है, ठीक है। तो चलते हैं टेबल पे, ठीक है।
तो यहाँ पे देखिए लेटर ग्रेड है, एवरेज मार्क है, ठीक है, कौन से लेटर के लिए कितना मार्क तक जो है वो दिया जाता है, ठीक है, मतलब कितना मार्क आप जो है वो लाए होंगे तो आपको जो है वो उतना ग्रेड मिला हुआ है, या फिर जो नंबर ग्रेड था, जो क्रेडिट वहाँ पे जो आपको दिख रहा हुआ दिख रहा था सेवन एट नाइन सिक्स वगैरह, वो सारा चीज़ जो है वो इस इस सिस्टम से जो है वो दिया जाता है, ठीक है। तो सबसे शुरुआत करते हैं। सबसे शुरू में अगर आपका जो है वो 91 से लेके 100 तक के बीच में मार्क है, ठीक है, अगर आपका जो है वो मार्क 91 से लेके 100 तक है तो आपको ओ ग्रेड दिया जाएगा, यानी कि आउटस्टैंडिंग, ठीक है, सबसे बढ़िया सबसे उत्तम जो होता है वो हो गया आपको आउटस्टैंडिंग जो है, ठीक है, उसका ग्रेड होता है ओ, ठीक है। अगर आपका किसी पेपर में मार्क जो है वो 91 से लेके 100 तक है तब, ठीक है, और उसका ग्रेड जो होता है, उसका जो पॉइंट होता है वो क्या होता है, टेन, ठीक है, उसका ग्रेड क्या होता है, टेन, टेन पॉइंट होता है। लेटर में रहेगा तो ओ रहेगा और नंबर में रहेगा तो टेन रहेगा, ठीक है, लेटर में रहेगा तो ओ रहेगा और नंबर में रहेगा तो टेन रहेगा। अगर 91 से लेके 100 तक के बीच में मार्क आया है तो, ठीक है, इतने मार्क अगर आपने जो है वो किसी पेपर में जो है वो लेके आ रहा है तो आपको जो है वो अगर नंबर में दिया हुआ है तो टेन लिखा रहेगा और अगर लेटर में दिया हुआ है तो ओ लिखा रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं उसी तरह से, ठीक है, सेम उसी तरह से है। अगर 81 से लेके 90 तक, ठीक है, 81 से लेके 90 तक आप किसी पेपर में नंबर लेके आ रहे हैं तो आपको जो है वो ए प्लस प्लस ग्रेड दिया जाएगा, ठीक है, ए प्लस प्लस ग्रेड लिखा रहेगा और आपका नंबर जो होगा, जो नंबर पॉइंट वाला ग्रेड होगा वो होगा नाइन, ठीक है। नंबर में ग्रेड रहेगा तो नाइन रहेगा और लेटर में ग्रेड रहेगा तो ए प्लस प्लस रहेगा, जिसका मतलब होता है एक्सीलेंट। और नंबर कितना होता है उसका, इक्यासी से नब्बे तक, 81 से लेके 90 तक अगर आप किसी पेपर में लेके आ रहे हैं तो आपको ए प्लस प्लस और नाइन देखने को मिलेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं ए प्लस के ऊपर। तो ए प्लस यानी वेरी गुड, उसमें क्या है, इकहत्तर से लेके 80 तक, यानी 71 से लेके 80 तक मार्क किसी पेपर में आपका आ रहा है तो आपको जो है वो आठ पॉइंट दिया जाएगा, मतलब कि आठ आपको पॉइंट देखने को मिलेगा और ए प्लस जो है वो आपको ग्रेड देखने को मिलेगा, ठीक है। लेटर में रहेगा तो ए प्लस रहेगा और नंबर में रहेगा तो एट रहेगा। यहाँ पे 71 से अगर 80 तक मार्क है तो, ठीक है। उसी तरह से यहाँ पे देखिए सिक्सटी वन से लेके सेवेंटी तक है तो ए रहेगा, फिफ्टी वन से लेके सिक्सटी तक है तो बी प्लस रहेगा, फोर्टी फाइव से फिफ्टी तक मार्क है तो बी रहेगा और फोर्टी फाइव से कम है तो एफ रहेगा, फेल रहेगा, ठीक है। फोर्टी फाइव से कम है तो फेल रहेगा, वहाँ पे एफ लिखा रहेगा, ठीक है। एफ लेटर जो है वो आपको लिखा रहेगा, एफ लेटर का मतलब होता है फेल, ठीक है।
और ये अगर आप लोग देखिएगा कि आपको 45 मार्क्स से भी कभी-कभी क्या होता है ज़्यादा आपको देखने को मिलता है, ठीक है। 45 मार्क्स से आपको ज़्यादा मिल जाता है, मान के चलिए 60 62 आप जो है टोटल मार्क देख रहे होएगा, ठीक है, फिर भी आपको जो है वो एफ लिखा होता है, ठीक है। तो एफ अगर किसी में लिखा हुआ है, इंटरनल एग्जाम में भी अगर आप एफ है, ठीक है, इंटरनल एग्जाम भी अगर आपने नहीं दिया है, फिर भी अगर आपका जो थ्योरी में मार्क फिर भी अगर ज़्यादा आ रहा है, फिर भी आप फेल रहिएगा, ठीक है। अगर आपने इंटरनल नहीं दिया है तो आप एक्सटर्नल में कितना भी लेके आ जाइए, आप उसमें जो है वो आपको एफ ही दिया जाएगा, उसको आपको फेल ही कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इस कन्फ्यूज़न में नहीं रहना है, ठीक है, मार्कशीट देखने के बाद। और ए भी लिखा हुआ है यानी कि आप एबसेंट हैं, ठीक है। किसी पे किसी पेपर के साइड में अगर आपको ए भी लिखा हुआ दिखे ग्रेड में तो आप एबसेंट है, यानी कि जो है वो आपको फिर से एग्जाम देना पड़ेगा। वो सारा चीज़ जो है वो प्रोसेस, वो बाद का आगे का प्रोसेस है, ठीक है। हम लोगों ने ग्रेडिंग सिस्टम देख लिया कैसे क्या दिया जाता है, ठीक है। 91 से लेके 100 आउटस्टैंडिंग ओ, ठीक है, 90 से लेके इक्यासी तक ए प्लस प्लस नाइन ग्रेड, ठीक है, नाइन पॉइंट मिलता है। 71 से लेके 80 तक ए प्लस एट ग्रेड, ठीक है। अब हम लोग फिर से जाते हैं मार्कशीट के ऊपर, ठीक है, मार्कशीट के ऊपर जाते हैं और देखते हैं इसका क्या यहाँ पे अप्लाई हुआ है, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे मार्कशीट पे आ चुके हैं, ठीक है, मार्कशीट पे आ चुके हैं। तो अब यहाँ पे देखिए, ठीक है, मार्कशीट पे आ चुके हैं। तो अब यहाँ पे देखिए ये जो पॉइंट दिया हुआ है, ठीक है, तो ये टोटल मार्क कितना आया है इसमें 62, ठीक है, 62 मार्क आया है यानी 7 ग्रेड आया है, ठीक है, और ए दिया हुआ है, ठीक है, ए यानी गुड, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे सी सिक्सटी वन है, ठीक है, सिक्सटी वन से लेके सेवेंटी तक के बीच में जो था वो वाला मार्क है, तो इसमें सेवन ग्रेड है, ठीक है, मतलब सेवन पॉइंट है और ग्रेड है ए, ठीक है। फिर सिक्सटी टू इसमें सेम वैसे ही सेवन, फिर फिफ्टी नाइन है तो फिफ्टी नाइन है यानी कि सिक्स पॉइंट है, ठीक है, और ये है बी प्लस ग्रेड। सेम उसी टेबल से उठा के जो है वो यहाँ पे आप जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। आप अपने हिसाब से जो है वो देख सकते हैं कि वो टेबल के हिसाब से वो टेबल जो है वो आपको स्क्रीन पे दिखा दिया जाएगा ताकि आप स्क्रीनशॉट ले सकें, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं। तो अब ये देखिए यहाँ पे जो क्रेडिट पॉइंट है, ठीक है, अब इस क्रेडिट पॉइंट पे बात करते हैं, ठीक है। तो क्रेडिट पॉइंट के बात किया जाए, ठीक है, तो क्रेडिट पॉइंट सिंपल सा है, यहाँ पे कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। ये जो पॉइंट है, ठीक है, ये जो पॉइंट है और ये जो पॉइंट है, इसको क्या करना है, मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। इसको मल्टीप्लाई कीजिए तो सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, ठीक है, ये थर्टी फाइव आ गया, फिर सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, ये थर्टी फाइव आ गया, ठीक है। सेम उसी तरह आगे बढ़ना है, ठीक है। क्रेडिट पॉइंट जो है, क्रेडिट पॉइंट जो लिखा हुआ है ये इन दोनों को मल्टीप्लाई करके लिखा हुआ है, ठीक है, इन दोनों को जो है वो मल्टीप्लाई करके लिखा हुआ है, इन दोनों को आप मल्टीप्लाई कीजिएगा आपको ये क्रेडिट पॉइंट मिलेगा, ठीक है। तो इतना समझ गए, ठीक है। क्रेडिट पॉइंट कैसे लिखा गया है, पॉइंट को, ग्रेड पॉइंट को और क्रेडिट को मल्टीप्लाई करके जो है वो क्रेडिट पॉइंट लिखा गया, ठीक है, क्लियर। इन दोनों को आप जो है वो मल्टीप्लाई कीजिएगा तो आपको जो है वो सारा चीज़ जो है वो क्लियर हो जाएगा। ये जितना भी है यहाँ पे लिखा गया, ठीक है, क्रेडिट पॉइंट, ये सारा चीज़ जो है वो इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिएगा, वो ऐसे ही दिख रहा है कि जो सारा चीज़ आ रहा है, ठीक है।
टोटल मार्क में जो है आपको कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है। टोटल मार्क जो है वहाँ पे कैलकुलेट करके लिख ही दिया गया है, ठीक है। तो टोटल मार्क में कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और परसेंटेज तो सिंपल से अगर आप निकालने जाए, ठीक है, तो परसेंटेज निकालने के लिए सिंपल फार्मूला क्या होता है, आपका जितना भी पेपर का एग्जाम हुआ है, ठीक है, Semester 1 में होता है 500 का एग्जाम, ठीक है, 500 पेपर का, 500 नंबर का एग्जाम होता है, ठीक है। तो मान लीजिए कि आपको जो है वो 299 मिला है, ठीक है, तो 500 में 299 मिला है, इसको इंटू कर देंगे 100 से, ये आ गया परसेंटेज आपका, ठीक है। ये हो गया टोटल परसेंटेज। याद रखिएगा ये टोटल परसेंटेज है हर सब्जेक्ट को मिला के, ठीक है। आपका जितना भी मेन पेपर होता है, आपका सब्जेक्ट का पेपर प्लस एईसी जो सब्जेक्ट होता है उसको भी मिला के, ठीक है। तो ध्यान रखने वाला बात ये है आपको कि आपका जो भी कैलकुलेशन होता है वो दो तरह का कैलकुलेशन होता है। एक होता है आपका सब्जेक्ट का मार्क का कैलकुलेशन, एक होता है टोटल कैलकुलेशन, ठीक है। इसमें जो कैलकुलेट करके लिखा जाता है वो आपको लिखा जाएगा बस अपने जो भी आपका सब्जेक्ट है, मेन सब्जेक्ट, ठीक है, जो आपका मेन सब्जेक्ट है, मान लीजिए आप फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, जूलॉजी, बॉटनी, हिस्ट्री, साइकोलॉजी, कुछ भी है, तो उस मेन सब्जेक्ट का मार्क जो है वो अलग से जोड़ा जाएगा, ठीक है। और टोटल मार्क, ठीक है, जिसमें सब्जेक्ट आपका जो मेन सब्जेक्ट है वो और प्लस ए ई सी, एस ई सी जो भी होता है उसका भी जो है वो प्लस किया जाएगा, ठीक। तो, तो वो ग्रैंड टोटल हो गया, ठीक है। ग्रैंड टोटल में सारा सब्जेक्ट का मार्क जोड़ा जाएगा और आपका एक और जो है वो सब्जेक्ट का मार्क ही अलग से जोड़ा जाता है। इसी के हिसाब से जो है वो आपको मार्कशीट में परसेंटेज दिया जाता है। मार्कशीट में जो परसेंटेज लिखा होता है, फाइनल मार्कशीट जब जारी होगा Semester 4 का मार्कशीट, तो उसमें जो परसेंटेज लिखा जाएगा वो परसेंटेज सिर्फ इस सब्जेक्ट का लिखा जाएगा जो आपका सब्जेक्ट में मार्क मिला है, ठीक है। जो आपका मेन सब्जेक्ट है, मेन सब्जेक्ट में जो मार्क लिखा गया है उसी मार्क का परसेंटेज आपको जो है वो मार्कशीट में देखने को मिलेगा। टोटल का नंबर सिर्फ देखने को मिलेगा, टोटल का परसेंटेज लिखा हुआ नहीं दिखेगा, ठीक है। टोटल का जो टोटल जितना नंबर होता है वो लेकिन दोनों नंबर लिखा हुआ रहेगा, लेकिन परसेंटेज जो होगा वो परसेंटेज सिर्फ सब्जेक्ट का लिखा होगा कि आपने जो अपने मेन सब्जेक्ट में जो भी एग्जाम होता है उसमें कितना परसेंट लेके आए हुए हैं, ठीक है। ये हो गया दो तरह का मार्क कैलकुलेशन। इस चीज़ को जो है वो आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि जो पीजी में, पीजी में टोटल जो फुल मार्क होता है, अगर आपका मेन सब्जेक्ट, सिर्फ आपका मेन सब्जेक्ट जो है वो 1600 का होता है, ठीक है, 1600 फुल मार्क होता है, ठीक है। और टोटल सब्जेक्ट हर सब्जेक्ट को मिला के 2000 होता है, ठीक है। हर सब्जेक्ट को मिला के कितना होता है, 2000। और आपका सिर्फ और सिर्फ जो आपका मेन सब्जेक्ट होता है वो 1600 का जो होता है, ठीक है। ये, ये चीज़ जो है वो आपको क्लियर, एक चीज़ जो है वो आपको दिमाग में लेके चलना पड़ेगा, ठीक है।
अब हम लोग बात करते हैं अपना मेन सीजीपीए और सीजीपी एसजीपीए के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए एसजीपीए का फुल फॉर्म क्या होता है, तो एसजीपीए, ठीक है, सेमेस्टर ग्रेड पॉइंट एवरेज, ठीक है। स्क्रीन पे आपको स्पेलिंग मिल जाएगा, ठीक है, उसमें उसका टेंशन आप मत लीजिए, ठीक है। तो एसजीपीए यानी semester grade point average. SGPA आपको हर सेमेस्टर में मिलता है, हर सेमेस्टर के मार्कशीट में आपको एसजीपीए देखने को मिलेगा, ठीक है। हर सेमेस्टर, प्रति सेमेस्टर में जो भी रिजल्ट जारी किया जाएगा उसमें एसजीपीए दिया जाएगा, ठीक है। लेकिन जब टोटल सेमेस्टर जारी होगा, टोटल सेमेस्टर का जब रिजल्ट जारी होगा, मतलब कि फाइनल रिजल्ट जब जारी होगा, ठीक है, फाइनल रिजल्ट जब जारी होगा तब आपको सीजीपीए दिया जाएगा, सीजीपीए, तब आपको सीजीपीए दिया जाएगा, ठीक है। इसका फुल फॉर्म जो है वो आप देख लीजिएगा, स्क्रीन पे जो है वो दे दिया जाएगा, ठीक है, उसका जो है वो टेंशन आप मत लीजिए। क्यूमुलेटिव ग्रेड पॉइंट एवरेज, ठीक है, क्यूमुलेटिव ग्रेड पॉइंट एवरेज होता है सीजीपीए का फुल फॉर्म, ठीक है। तो ये हो गया सीजीपीए, ठीक है। तो एसजीपीए कब होता है, एसजीपीए कब देता है आपको, हर सेमेस्टर में देता है, ठीक है, हर सेमेस्टर में आपको एसजीपीए मिलता है, ठीक है। और सीजीपीए जो है वो फाइनल में मिलेगा, ठीक है। सीजीपीए कब मिलेगा आपको, फाइनल में मिलेगा, ठीक है। जब आपका रिजल्ट फाइनल होगा, जब Semester 4 का रिजल्ट आएगा तब आपको सीजीपीए देखने को मिलेगा, तब आपको एसजीपीए देखने को नहीं मिलेगा, मतलब रहेगा ऊपर में अलग से रहेगा, लेकिन जो फाइनल रिजल्ट रहेगा जो सबसे नीचे में लिखा रहेगा वो आपको सीजीपीए रहेगा, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, अब कैलकुलेट करते हैं कि ये जो एसजीपीए कैलकुलेशन है वो कैसे किया गया, ठीक है। एसजीपीए कैलकुलेशन किया कैसे गया, ठीक है। तो आपको पता हो गया कि दो तरह से मार्क, दो तरीका से जो है वो मार्किंग किया जाता है। सब्जेक्ट का मार्क जो है वो अलग किया जाता है, ठीक है। आपका जो मेन सब्जेक्ट होता है उसका अलग से एक मार्किंग करके रखा जाता है, और आपका जो ग्रैंड टोटल होता है, जो हर सब्जेक्ट जिसमें एस ई सी, ए ई सी सारा सब्जेक्ट आ जाता है, वो ग्रैंड टोटल अलग होता है, ठीक है। ये दो तरीका से हम लोगों को जो है वो मार्किंग सिस्टम पता हो गया, ठीक है। अब इस चीज़ पे ध्यान देते हैं, ठीक है। इन दोनों का मल्टीप्लाई करके ये आ गया, ठीक है। इन दोनों का मल्टीप्लाई किया तो ये आ गया। पॉइंट कैसे आता है, ग्रेड कैसे लिखा जाता है, वो जो है वो टेबल में लिखा हुआ है, वो टेबल जो है आपको दिखा दिया गया है, ठीक है। तो बात करते हैं अब इसका। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हम लोग कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। ये जो पॉइंट दिया हुआ है, ये जो 180 यहाँ टोटल लिखा हुआ है, ये 180 आता है या नहीं आता है। 180 जो यहाँ लिखा हुआ है, तो इन सबको अगर हम प्लस करें तो 180 आता है कि नहीं आता है? नहीं आता है, 180 से ज़्यादा आता है। क्यों आता है, ठीक है। देखिए हम लोगों को पता है यहाँ पे जो ग्रेडिंग सिस्टम दिया गया है, ठीक है, ग्रेडिंग सिस्टम दिया जाए दिया गया है, जो भी परसेंटेज आपको लिखा जाएगा मार्कशीट में वो आपका मेन सब्जेक्ट का ही रहेगा। मेन सब्जेक्ट यानी जो भी आप ऑनर्स, मतलब आपका जो भी मेन अपना सब्जेक्ट है उसी सब्जेक्ट का मार्किंग रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो प्लस किया गया है वो प्लस होगा सिर्फ इसमें पाँच सब्जेक्ट का, ठीक है। ये अगर छः सब्जेक्ट का एग्जाम लिया गया है, आपका Semester 1 है अगर, तो Semester 1 में आपका पाँच सब्जेक्ट का एग्जाम लिया गया होगा, जिसमें आपका चार मेन सब्जेक्ट होगा और ए ई सी एक एक सब्जेक्ट होगा, ठीक है। तो इसको छोड़ दीजिए, इसको छोड़ दीजिए, इसको कैलकुलेट नहीं करना है अभी, ठीक है। सिर्फ मेन सब्जेक्ट को कैलकुलेट कीजिए। तो यहाँ पे मेन सब्जेक्ट है एक दो तीन चार पाँच, ये ए ई सी सब्जेक्ट है, इसको हम लोग कैलकुलेट नहीं करेंगे, ठीक है। इसको कैलकुलेट करेंगे तो thirty five plus thirty five plus thirty five plus thirty plus forty five, इतना चीज़, पांच चीज़ जो हम लोग कैलकुलेट किए तब हमको मिल रहा है एक सौ अस्सी। तब हमको क्या मिल रहा है, एक सौ अस्सी, ठीक है। इस चीज़ को कैलकुलेट नहीं किया गया है, ये साइड में रहेगा, ये ए ई सी है, ये अपना आपका मेन सब्जेक्ट नहीं है, ठीक है। तो एक सौ अस्सी जो कब कैसे आया, सिर्फ अपना मेन सब्जेक्ट जो मेन पेपर है उसी को कैलकुलेट किए, मेन पेपर में जो क्रेडिट पॉइंट मिला है उसी को कैलकुलेट किए, तब हमको मिला एक सौ अस्सी, ठीक है। एक सौ अस्सी मिल चुका है। अब हम लोगों को क्या करना है, अब हम लोगों को इसको कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो इसको कैलकुलेट करना है, इसमें भी इसको छोड़ देना है, ठीक है। इसको क्योंकि हम लोग इसको नहीं ले रहे हैं तो इसको छोड़ देना है, ठीक है। तो बाद सिर्फ कैलकुलेट करेंगे इसका, ठीक है, सिर्फ इसको कैलकुलेट करेंगे। इसको कैलकुलेट कैसे करेंगे, बस सबको क्या करना है, प्लस करना है। तो फाइव फाइव फाइव, तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, पाँच फाइव है तो फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और ये एक सौ अस्सी, ठीक है। तो एक सौ अस्सी डिवाइडेड बाय ट्वेंटी फाइव ये हम लोगों को देगा सी एस जी पी ए, ठीक है। पच्चीस डिवाइडेड बाय एक सौ अस्सी हमको देगा एस जी पी ए। तो हम लोगों ने क्या कहा कि ये जो एक सौ अस्सी है, जो क्रेडिट पॉइंट है, ठीक है, जो क्रेडिट पॉइंट है, ठीक है, क्रेडिट पॉइंट्स, ठीक है, credit points divided by credit, total credit, ठीक है, टोटल क्रेडिट, ये हो गया टोटल क्रेडिट पॉइंट्स, ठीक है। Total credit points divided by total credit is equal to S G P A, ठीक है, is equal to S G P A. तो हम लोग क्या करेंगे, ये जो टोटल आया है इसमें याद ये रखिएगा कि इसमें सिर्फ मेन सब्जेक्ट, जो आपका मेन सब्जेक्ट है आपका, उसी को प्लस करना है। जो लास्ट वाला जो सब्जेक्ट होता है ए ई सी या एस ई सी, उसको प्लस नहीं कीजिएगा, ठीक है, उसको साइड रखिए, वो कैलकुलेट नहीं होगा आपका मेन परसेंटेज में, ठीक है। मेन परसेंटेज आपका मेन सब्जेक्ट से ही निकलता है, ठीक है। मेन जो आपको सी जी पी ए मिलेगा या परसेंटेज जो फाइनल सेमेस्टर में लिखा होता है वो आपका मेन सब्जेक्ट का ही होता है, ठीक है। तो इसको कैलकुलेट किए, एक सौ अस्सी आया, ठीक है। इसको कैलकुलेट करने के बाद एक सौ अस्सी आया हमारे पास, और इसको कैलकुलेट करने के बाद पच्चीस आया। तो हम लोगों ने क्या किया, एक सौ अस्सी को पच्चीस से डिवाइड किया तो हमारे पास सेवन पॉइंट टू आता है। यही चीज़ एस जी पी ए लिखा हुआ है, और सेवन पॉइंट टू एस जी पी ए इसीलिए लिखा हुआ है कि यहाँ जो कैलकुलेट करने के बाद ये आता है, लेकिन जब आप इस सब को कैलकुलेट कीजिएगा, सारा चीज़ को कैलकुलेट कीजिएगा, तो लगभग उतना ही आता है, लेकिन थोड़ा कम ज़्यादा होता है, ठीक है। लेकिन जो कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन सिर्फ मेन सब्जेक्ट का ही किया जाता है, जो यहाँ पे लिखा जाता है परसेंटेज और एस जी पी ए वगैरह, ठीक है।
इस चीज़ के जो जो भी मार्कशीट जारी किया जाता है, इस चीज़ में जो भी लिखा जाता है, ठीक है। पहले क्या हुआ था, यूनिवर्सिटी जो पहले सिर्फ यही जारी किया था, फिर बाद में जो है वो ये जोड़ा गया कुछ दिन के बाद, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा आपके मार्कशीट में है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोगों को क्लियर हो चुका है SGPA जो है वो कैसे कैलकुलेट किया गया, ठीक है। और ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट कैसे लिखा गया है और ये ग्रेड कैसे लिखा गया है, ये सारा चीज़ जो हम लोगों ने क्लियर कर लिया है, ठीक है। ये क्रेडिट पॉइंट जो है वो कैसे लिखा गया है और आप लोगों को जो है वो 7.2 यहाँ पे जो SGPA दिख रहा है, जो भी SGPA आपका मार्कशीट में होगा वो कैलकुलेट कैसे किया गया, ठीक है। और ग्रेडिंग सिस्टम आप मार्क के हिसाब से जो टेबल सिस्टम है, जो टेबल आप लोगों को दिखाया गया है, ये यहाँ से जो ये वाला जो ग्रेड वाला जो टेबल दिखाया गया है उसके हिसाब से जो है वो आप उसमें हिसाब लगा सकते हैं कि ए प्लस आया हुआ है, इसका मतलब जो है वो कितना से कितना तक के बीच में जो है वो लाया होगा, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं कि आपको जो है वो मार्कशीट जो है वो आपको समझने में अब दिक्कत नहीं होगा। आपका जो भी मार्कशीट जारी होता है Semester 1 से लेके Semester 4 तक जो भी आपका मार्कशीट जारी होता है उसमें जो है वो ऐसी इसी तरह का जो है वो मार्क्स मार्किंग सिस्टम होता है और उसी तरह से जो है वो आपको मार्क दिया जाता है, ठीक है। और जो परसेंटेज लिखा जाता है और जो भी चीज़ लिखा जाता है वो सारा चीज़ जो है वो उम्मीद करते हैं कि अब क्लियर हो गया हो, ठीक है। अगर इसमें कोई और डाउट रह गया हो तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, वरना मिलते हैं अगले वीडियो में अगले अपडेट के साथ LNMU Notes के यूट्यूब चैनल पे।